नमस्कार, आप देख रहे हैं Rai Shumari, आपके साथ मैं हूं भुवन शर्मा। दोस्तों, गैंगस्टर्स के बीच हुई गैंगवॉर की घटना के बारे में हम आमतौर पर सुनते ही रहते हैं। क्या आपने कभी बंदरों और कुत्तों के बीच गैंगवॉर के बारे में सुना है? सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन महाराष्ट्र के बीड़ में, बीड़ जिले में बंदरों और कुत्तों के बीच गैंगवॉर चल रही है, जिसकी वजह से इलाके के लोगों के बीच दहशत का माहौल है। इस गैंगवॉर में अब तक करीब 70 से 80 पिल्लों की जान जा चुकी है। गांव वालों का यह कहना है कि कुत्ते ने बंदर के बच्चों को मार दिया था, तभी से इनके बीच लड़ाई शुरू हो गई। ग्रामीणों ने बताया कि पिछले 3 महीने में बंदरों ने कई कुत्तों के बच्चों को मार दिया है। कुत्तों और बंदरों के बीच हुए इस झगड़े से पूरे गांव में दहशत का माहौल है। गांव वालों के इस घटना की जानकारी गांव वालों ने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को दी। 5000 की आबादी वाले इस गांव के लोग बंदरों के आतंक से काफी परेशान हैं, यानी लोगों की मुसीबतों का सबब बने हैं ये बंदर। बंदरों ने सड़क पर चलने वाले लोगों पर भी कई बार हमले किए हैं। उधर वन विभाग ने पिंजरे में कुछ बंदरों को कैद कर दिया है, लेकिन लोगों का कहना है कि इसका कोई ठोस हल निकालना जरूरी है। दोस्तों, गांव वालों का ये कहना है कि बंदरों का झुंड कुत्ते के बच्चों को तलाशने आता है और उन्हें उठाकर अपने साथ ले जाता है। भूख और प्यास की वजह से पिल्लों की मौत हो जाती है। काफी लंबे समय से ये सिलसिला चल रहा है। वन विभाग का इस मामले पर, इस मसले पर यह कहना है कि गांव वालों की तरफ से ये जानकारी मिली थी कि बंदर यहां पर काफी आतंक मचाते हैं। इसकी जांच के लिए कई टीम भेजी गई, जहां उन्हें ये दिखाई दिया कि एक बंदर कुत्ते के बच्चे को लेकर काफी ऊंचाई पर बैठा हुआ है। बंदर बच्चों को अपने पास रख लेते हैं। भूख और प्यास की वजह से इनकी मौत हो जाती है। पिंजरे में कुछ बंदरों को कैद कर उन्हें सुरक्षित जगह पर छोड़ दिया गया है। ये जानकारी फिलहाल सामने आ रही है। लेकिन इसमें हैरानी की बात दोस्तों ये है कि जब वहां के लोगों ने इन कुत्तों को बचाने की कोशिश की बंदरों से, तो इन बंदरों ने इंसानों पर भी हमला करना शुरू कर दिया। ये बेहद चौंकाने वाली बात है। बंदरों के हमले का शिकार इंसानों के बच्चे भी हो रहे हैं। दरअसल मामला माजल गांव से करीब 10 किलोमीटर दूर लवूल गांव है, वहां का है। करीब 5000 आबादी वाला ये गांव, जहां अब कुत्ते का कोई बच्चा नजर नहीं आता। दोस्तों, आपको ये बता दूं कि कोरोना वायरस की वजह से जो लॉकडाउन लगा, उसकी वजह से बंदर काफ़ी एग्रेसिव नजर आ रहे हैं। उनका स्वभाव काफ़ी एग्रेसिव हो गया है। जब अमेरिका के राष्ट्रपति 2020 में ताजमहल देखने आए थे तो बंदरों से उनकी सुरक्षा के लिए हथियारों से लैस एक स्पेशल टीम बनाई गई थी। दोस्तों, ये जो मामला महाराष्ट्र के बीड़ जिले से सामने आया, इस पर आपका क्या मानना है? बंदरों और कुत्तों के बीच का जो ये संघर्ष चल रहा है, एक तरीके से कुत्तों पर एक तरीके से बदले की कार्रवाई जो बंदरों द्वारा की जा रही है, इस पर आपका क्या मानना है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें।